हाय दोस्तों, welcome to my channel basic linguistics. तो जैसा कि पिछले वीडियो में हमने डिस्कस किया था फ्री मॉर्फिम और Bound Morpheme के बारे में, तो अब हम यहाँ पे classification पढ़ेंगे Bound Morpheme की। और ये वीडियो का हमारा पहला पार्ट है, इसका दूसरा पार्ट इस वीडियो के जस्ट बाद आपको मिल जाएगा। तो आप, आप अभी हम स्टार्ट कर रहे हैं। तो आप पहले Bound Morpheme के classification में पहला आता है Affixes. तो Bound Morpheme क्या है, जो अकेले स्टैंड नहीं कर सकते, किसी न किसी कॉम्बिनेशन में मिलते हैं। तो जो भी कॉम्बिनेशन वो होता है, या तो आ, किसी वर्ड के पहले जुड़ता है या बाद में जुड़ता है या बीच में जुड़ता है, यही हो सकता है। तो उनको हम क्या नाम देते हैं, Affixes, है ना, Affixes. अब देखो Affixes क्या होता है। Affixes are bound morphemes attach to a word. They suggest where exactly are they attach to in a word. Affixes participate in the word formation of a language. They are always bound morpheme and do not belong to a lexical categories. Affixes को हम कभी भी लेक्सिकल कैटेगरीज में नहीं रखते हैं। लेक्सिकल कैटेगरीज मीन्स जिनकी प्रॉपर एक मीनिंग होती है, वो अकेले स्टैंड कर सकते हैं, जैसे नाउन हो गया। बट Affixes कभी भी लेक्सिकल कैटेगरीज में ना आके बल्कि फंक्शनल कैटेगरीज के बेस पे काम करता है। अब इसमें हम देख सकते हैं जो प्लेस ऑफ अकरेंस, मतलब जो एक प्लेस होता है ना जुड़ने का, कि कहाँ पे क्या जुड़ेगा, उसके बेस पे Affixes को डिवाइड किया गया है। Affixes are classified into four types. इसमें पहला दिया है Prefix. Prefix क्या है? They are attached at starting point of the root word always. हमेशा Prefix जो होता है, हिंदी में हम Prefix को क्या बोलते हैं, उपसर्ग, जो किसी भी वर्ड के पहले लगता है ना, उपसर्ग बोलते हैं ना। तो हिंदी में जो कॉन्सेप्ट है Prefix का वो तो आप जानते ही हैं, जिनको हम उपसर्ग बोलते हैं, किसी भी वर्ड के पहले उसको लगाया जाता है। आ, इसमें एग्जाम्पल्स आप देख सकते हैं इंग्लिश का, अन, कोई भी वर्ड आप ले सकते हो, अनइंटेंशनल हो गया, री, रीस्टार्ट, अन, सॉरी दो बार लिख गया, डिस, डिसरिस्पेक्ट, Prefix, है ना। तो ये सारे Prefix के एग्जाम्पल्स हो गए। Suffix क्या है? Suffix को हम हिंदी में प्रत्यय बोलते हैं, जो लास्ट में लगाया जाता है ना वर्ड के। Suffixes are attached after the root to, for example L Y हो गया, ई आर हो गया, I N G, able, A L, ये सारी चीज़ें क्या है, वर्ड के बाद में जुड़ जाती हैं, इसलिए इनको क्या कहते हैं हम, Suffix कहते हैं।
ओके, फिर है Infix. Infix, और सबसे पहली बात है कि आप बहुत इजी तरीके से समझ सकते हैं, Prefix है ना, Prefix नाम से ही समझ में आ रहा है, प्री मतलब पहले, Suffix बाद में, Infix मतलब बीच में, बिटवीन। तो infixes are placed within the root itself, within मतलब बीच में, रूट वर्ड के बीच में लगता है। फॉर एग्जांपल ये इंग्लिश में नहीं पाया जाता प्रॉपरली, तो ये देखो एक लैंग्वेज है टैगालॉग लैंग्वेज, जिसमें दिया गया है, देखो डी है, फिर यू एम जो है वो Infix लगा है इसमें, ये यू एम जो दिया है बीच में है ना, ये है प्री Infix, Infix है, और फिर जुड़ा है ए टी ई आर, इनका इसका मतलब होता है वाइजर। फिर आता है circumfix. If a prefix and suffix act together to realise one morpheme and they do not occur separately, it is like a discontinuous morpheme. तो बहुत अच्छे से इसको याद रखना है। जो Circumfix है, Circumfix में दो, दो आपको Prefix, सॉरी दो मॉर्फिम मिलेंगे, एक Prefix होगा एक Suffix होगा, दोनों एक साथ एक वर्ड में जुड़ेंगे। जैसे Prefix Suffix अलग अलग रहता था ना, वो आगे जुड़ता था वो पीछे जुड़ता था, बट इसमें Circumfix में Prefix और Suffix दोनों एक मॉर्फिम की तरह रियलाइज होते हैं और एक साथ ही जुड़ते हैं, इनको अलग अलग नहीं जोड़ा जाता। ये एक डिसकंटिन्यूअस मॉर्फिम की तरह होते हैं। सर, Circumfix को एक और नाम से जाना जाता है जिसको बोलते हैं discontinuous morpheme. That occurs at a beginning and end of the root. Beginning में भी और लास्ट में भी दोनों में ये जुड़ता है। फॉर एग्जाम्पल जैसे मलय वर्ड है, ये भी इंग्लिश में ज़्यादातर नहीं पाया जाता है कहीं पे भी, तो मलय वर्ड का एक एग्जाम्पल है, जैसे इसमें देखो के आदिल अन, ठीक है, के और अन, के क्या है Prefix है, एन है Suffix, दोनों सेम तरह से बिहेव करते हैं, इसलिए इनको हम Circumfix कहते हैं। तो ये, ये हो गया Circumfix. अब हम बात करते हैं another classification of affixes including derivational and inflectional. Derivational और Inflectional मॉर्फिम के बारे में हम बात करेंगे। तो Derivational Affixes क्या होते हैं? Derivational affixes are those bound morphemes that are added to one word to create another word with a meaning and a category distinction which may be distinct from that of its base. हमको कुछ चीज़ें Derivational मॉर्फिम में बहुत इंपॉर्टेंट है जाननी, जैसे कि पहली चीज़ ये कि Derivational जो Affix होता है वो एक Bound Morpheme है। Bound Morpheme के साथ साथ ये कि वो कैटेगरी चेंजर भी है, मतलब अगर वो नाउन में जुड़ेगा तो उसकी कैटेगरी चेंज हो जाएगी, जैसे वर्ब बनेगा, एडजेक्टिव बनेगा, जो भी बनेगा, है ना, तो उनकी कैटेगरी चेंज हो जाती है।
और फॉर्म में फॉर्म में भी चेंज होता है और कैटेगरी में भी चेंज होती है। ये दूसरी चीज़ याद रखनी है। तीसरी बात ये याद रखनी है कि ये हमेशा बेस से जुड़कर बनता है। ठीक? तो Derivational मॉर्फिम के बारे में हो गया। जैसे एग्जांपल आप बहुत अच्छे से ये समझ सकते हो, जैसे वर्ब टू एडजेक्टिव, अगर वर्ब में कोई भी Derivational अफिक्स जुड़ रहा है तो वो एडजेक्टिव बन जाएगा। देखो रीड में एबल जुड़ गया तो रीड एबल बन गया, तो रीड एक वर्ब था और ये क्या बन जा रहा है, एडजेक्टिव बन जा रहा है। फिर दूसरा देख सकते हैं verb to noun, verb write था उसमें ई आर जोड़ दिए अगर तो वो नाउन बन गया राइटर। तो ये कैटेगरी में चेंज कर रहा है ना, वर्ब से नाउन बनाना, वर्ब से एडजेक्टिव बनाना, नाउन से एडजेक्टिव बनाना, नाउन से वर्ब बनाना, मतलब ये सारे कैटेगरीज को चेंज कर देता है। तो इसमें जो भी Affixes हैं, जैसे पहले में एबल एफिक्स लगा है तो ये क्या है, Derivational अफिक्स, ई आर भी Derivational अफिक्स है, I S H भी Derivational अफिक्स है। तो ये सारे जो जो भी एग्जाम्पल आप यहाँ पे देख सकते हैं वो सारे Derivational अफिक्स में। तो Derivational अफिक्स आई होप आप लोग समझ चुके होंगे। अब हम बात करते हैं Inflectional अफिक्स की। Inflectional affixes are those bound morphemes whose presence in a structure is mandated by the structure of a sentence. It changes in forms only, not in grammatical category. तो दोनों में डिफरेंस ये है कि जो ओके मैं आ, इनका डिफरेंस अच्छे से बता देती हूँ। चलो, तो Derivational में मैंने कहा था कि ये Bound Morpheme है, Inflectional भी एक Bound Morpheme है। Derivational कैटेगरीज में चेंज करता है और फॉर्म में भी चेंज करता है, बट इन्फ्लेक्शन ओनली फॉर्म में चेंज करता है, नॉट इन मीनिंग, मीनिंग में चेंज नहीं करता है। जैसे उसमें एग्जांपल हम दे रहे थे कि वर्ब से नाउन बन रहा था, बट इसमें वर्ब से वर्ब ही बनेगा, नाउन है तो नाउन ही बनेगा, सिर्फ फॉर्म्स में चेंजेस होंगे। एग्जाम्पल आप देख सकते हो, डॉग प्लेसेस है, डॉग्स, डॉग भी नाउन था, डॉग्स हो गया तो भी नाउन है, सिर्फ प्लूरल फॉर्म बना है। रीडिंग, रीड भी वर्ब था, I N G जुड़ने के बाद भी वो वर्ब ही है, तो इसमें एस और I N G ये सब क्या है, Inflectional मॉर्फिम। मैंने बताया था कि Derivational मॉर्फिम हमेशा बेस से जुड़कर बनता है और इन्फ्लेक्शन मॉर्फिम हमेशा स्टेम से जुड़कर बनता है। अब means noun becomes noun and verb becomes verb, no category change here, कोई भी कैटेगरी चेंज नहीं होता है। तो ये था classification ऑफ Bound Morpheme के बारे में। तो पहला इसमें टॉपिक आया था Affixes. Affixes के अंदर ही हमने सारे कुछ डिस्कस किए हैं, prefix, Suffix, Infix, Circumfix और अदर ये था Derivational और Inflectional अफिक्स। तो ये आधा ही पार्ट है इसमें। next video में हम इसका सेकेंड पार्ट देखेंगे, जिसमें इसके और अदर जो पार्ट बचे हुए हैं Bound Morpheme के, उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो ये था Bound Morpheme के बारे में। तो I hope आप लोग को समझ में आया होगा। Thank you so much.